Hello friends, this is Amit Yadav, welcomes to Topper Bano. तो दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास टेंथ हिस्ट्री का chapter number one, the rise of nationalism in Europe. तो चलिए इस, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कि यूरोप में जो है राष्ट्रवाद का किस तरह से उदय होता है, ठीक है। अब देखिए इस चैप्टर में उसके अलावा हम देखेंगे कि जो यूरोप के जितने भी कंट्रीज़ हैं वो पहले अलग-अलग छोटे-छोटे कबीलों में बटे हुए थे, फिर वो किस तरह से एक यूनाइटेड कंट्री बनते हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में जानेंगे। फिर देखेंगे कि उसका बैकग्राउंड क्या था, मतलब कि वहाँ पर नेशनलिज्म का राइज किस तरह से होता है, राष्ट्रवाद का उदय किस तरह से होता है, वहाँ के लोग किस तरह से रिवोल्यूशंस करते हैं, किस तरह के चेंजेज आते हैं और किस तरह से कैसे कैसे स्ट्रगल्स के बाद लोग एक राष्ट्र बनाते हैं। ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में, इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अगर इस चैप्टर ना, इस चैप्टर का नाम में ही आपको डाउट आ रहा होगा कि नेशनलिज्म क्या है, ठीक है। यहाँ पर देखिए नेशनलिज्म क्या है, नेशनलिज्म वर्ड का मतलब क्या है। तो देखिए एक व्यक्ति का अपने देश के प्रति जो भावना होता है वही नेशनलिज्म होता है। एक तरह से देखिए मतलब कि आप कभी अगर एग्जाम्पल लेकर देखें तो आप कभी अगर अपने हिंदुस्तान के झंडे को देखते होंगे तो आपके मन में एक देशभक्ति की भावना आती होगी कि इसके लिए कुछ कर गुजरे, कुछ मर मिटे, मतलब कि इसके लिए कुछ करें, तो वो जो भावना है वही तो नेशनलिज्म है। अब देखिए अगर आप इसे डिफाइन करके बोलना चाहें तो it is a ideology in which the people of a boundary feels that we all are one, ठीक है। अभी मैं इसे बता रहा हूँ क्या कर रहा हूँ मैं, and it can be based on language, history, race, religion. तो नेशनलिज्म कुछ नहीं है, नेशनलिज्म जो है एक आइडियोलॉजी है जिसमें एक क्षेत्र के, एक एरिया के, एक बाउंड्री के अंदर जितने भी लोग हैं उन लोगों को लगता है कि हम सभी एक हैं। अब वो बेस्ड हो सकता है कि उनके लैंग्वेज के बेसिस पे कि वो सभी एक भाषा बोलते हों, या फिर उनके कल्चर के बेसिस पे, उनके सांस्कृतिक बेसिस पे कि वो उनके सारे वो सभी जो है एक ही संस्कृति से जुड़े हुए हैं, या फिर उनके रिलीजियन धर्म के आधार पर, या फिर उनके रेस के आधार पर। तो इन सभी चीज़ों पे मतलब कि जो एकता का भावना है वही नेशनलिज्म है, ठीक है। अब देखिए ये चैप्टर जो है स्टार्ट ही होता है एक इमेज से जो आपके सामने दिख रहा है। तो ये इमेज जो है ये फ्रेडरिक सोरियो 1848 में बनाते हैं, जो कि एक फ्रेंच आर्टिस्ट हैं। अब देखिए ये जो इमेज है एक बहुत ही बड़ा क्वेश्चन है, ठीक है। एक बड़ा क्वेश्चन क्यों है, क्योंकि इस पर से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। इस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि what was the idea given by the Frederic Sorrieu in his print. तो इस तरह से क्वेश्चन आ सकता है, तो इसमें आपको समझना इसे बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए देखते हैं। तो देखिए अगर, अगर आप इस इमेज को देखें तो आप क्या क्या चीज़ विजुलाइज कर पाएंगे। तो देखिए आप देख रहे होंगे कि एक लंबी कतार में लोग जो है चल रहे हैं, ठीक है। उसके बाद आप एक मूर्ति को देख भी रहे होंगे, यहाँ पर मूर्ति एक लगी हुई है। और फिर उसके बाद देखेंगे कि आदमी है, प्लस का सिंबल लिया हुआ है। फिर इधर कुछ आप देख रहे होंगे कि लग रहा है परी लगा है, ये कुछ साधु वगैरह जैसे लग रहे हैं, परी वगैरह से ही जो है। फिर आप देखेंगे तो यहाँ पर आगे कुछ कूड़ा कबाड़ जैसा गिरा लग रहा है। फिर यहाँ पर देखेंगे तो कई सारे कंट्रीज मतलब कि मतलब कि झंडे भी हैं।
अगर आपको कंट्रियों के झंडे आपको मतलब कि अगर आप जानते हो कि किस कंट्री का कौन सा झंडा है तो आप समझ भी जाएंगे। वैसे मैं अभी आपको बताऊंगा कि कौन कौन सा कौन कौन देश है। तो चलिए अब देखते हैं कि इसमें से फ्रेडरिक सोरियो मतलब कि अगर क्वेश्चन आता है तो हम किस तरह से लिख लिख पाएंगे, ठीक है। तो देखिए, तो ये जो प्रिंट है ये फ्रेडरिक सोरियो ने 1848 में जब बनाया था तो ये अपने स्वप्न को विजुलाइज करते हुए बनाया, मतलब कि जो स्वप्न अपना देखा था जिसमें उन्होंने देखा था कि सभी जो कंट्री के लोग जो हैं वो एकजुट होकर मतलब कि गवर्नमेंट का जो सरकार है जो मतलब वहाँ की जो मोनार्चियल गवर्नमेंट थी उसके खिलाफ लड़ेंगे, फिर वो अपनी आज़ादी को प्राप्त करेंगे, फिर वही मतलब कि उसे विजुलाइज करके पेंटिंग में दिखाते हैं। तो वही प्रिंट यहाँ पर दिखाता है। तो देखिए जो ये चार प्रिंट बनाते हैं, तो देखिए ये चार सीरीज ऑफ प्रिंट बनाते हैं जिसमें से पहला प्रिंट आपके सामने दिया हुआ है। तो देखिए the first print of the series shows the people of Europe and America, men and women of all ages and social classes, marching in a long train and offering homage to the Statue of Liberty as they pass by it. तो इसका क्या मतलब है, तो देखिए यहाँ पर कहा क्या जा रहा है कि जो यूरोप और अमेरिका के जो मेन एंड वुमेन हैं, जितने भी एजेस के हैं, सभी एजेस के और सभी सोशल क्लासेस के, अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर बच्चे, यंग, बूढ़े सभी लोग हैं, मेन एंड वुमेन सभी क्लासेस की भी है, सभी सोशल क्लासेस की भी हैं। तो यहाँ पर क्या दिखाया जा रहा है कि ये जो है एक लंबी कतार में जो है अपने अलग-अलग झंडों के साथ जो है जा रहे हैं और फिर स्टैचू ऑफ लिबर्टी को प्रणाम करते हुए आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर ये दिखा दिख रहा होगा आपको। She bears torch in one hand and charter of rights of man in other. यहाँ पर सी जो है स्टैचू ऑफ लिबर्टी को कहा गया है। तो वो जो आप देखेंगे तो जो स्टैचू ऑफ लिबर्टी है उसके एक हाथ में टॉर्च है, मशाल है, जो कि इनलाइटमेंट को शो कर रहा है, और एक हाथ में आदमी मनुष्यों के अधिकार का जो है चार्टर एक लिस्ट है कह सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ, देखिए यहाँ पर एक मशाल दिया है, मशाल इनके हाथ में है, तो ये इनलाइटमेंट प्रकाश को आ, मतलब कि दिखा रहा है। और ये जो इनके हाथ में दूसरी तरफ आप देखेंगे तो एक चार्टर है जो कि मनुष्यों का अधिकार का चार्टर है। अगर आप उस समय की बात करें तो वहाँ पर मेन को ज़्यादा कह सकते हैं कि मेंस को ज़्यादा प्रिविलेजेस दी गई थी, मेंस को ज़्यादा अधिकार दिए गए थे फीमेल की कैटेगरी, फीमेल की उसी में। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि मेंस के अधिकारों के जो मेंस के राइट्स के जो चार्टर है वो उनके हाथ में है, ठीक है। उसके साथ साथ ही मतलब कि इनके हाथ में जो है एक मसाल है। तो अगर इस तरह से क्वेश्चन आ सकता है कि how is how is how is the Statue of Liberty shown in the print of the Frederick Sorrieu, तो इस तरह से क्वेश्चन आ सकता है, तो आप इस पर भी लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए, on the earth in the foreground of the image lie the shattered remains of symbols of absolutist institution. अगर आप आगे देखेंगे तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या कह रहा है, फोरग्राउंड, फोरग्राउंड बैकग्राउंड मतलब होता है पीछे, तो फोरग्राउंड मतलब होगा आगे। तो यहाँ पर देखिए आगे अगर देखेंगे तो यहाँ एब्सोल्यूटिस्ट इंस्टीट्यूशन के टूटे फूटे आपको मतलब कि बिखरे हुए जो है सिंबल्स देखने को मिलेंगे। यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें मुकुट वगैरह हैं और भी कई सारे जो है एब्सोल्यूटिस्ट इंस्टीट्यूशन। अब देखिए एक वर्ड यहाँ पर है एब्सोल्यूटिस्ट इंस्टीट्यूशन, तो इसका क्या मतलब है? तो एब्सोल्यूटिस्ट इंस्टीट्यूशन का मतलब है कि वहाँ पर ऐसी जगह पर जहाँ पर पूरी तरह से मोनार्कियल फॉर्म गवर्नमेंट थी, मतलब कि उसे रोकने वाला कोई नहीं था। यहाँ पर दिखाया जा रहा है कि एब्सोल्यूटिस्ट इंस्टीट्यूशन जो है मतलब कि पूरी तरह से ध्वस्त हो चुका है, उसके उसके जितने भी आ, मतलब कि पार्ट्स वगैरह हैं सभी बिखरे पड़े हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये विजुलाइजिंग की बात हो गई। अब अगर हम देखें तो इससे क्या मतलब कि आइडिया मिल रहा है हमें, तो वो अगर बात करें तो यहाँ पर देखिए, उसके बाद देखिए तो सोरियो यूटोपियन विजन, तो ये सोरियो यूटोपियन विजन है क्या है, तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं यूटोपियन विजन मतलब क्या होता है। तो एक ऐसी विचार जो कि एक ऐसा आइडिया जो कि अच्छी तो हो लेकिन उसमें रियली रियल में कह सकते हैं एग्जिट ना करती हो। जैसे कि एग्जाम्पल से अगर समझे तो देखिए अगर हज़ार साल पहले बात करना कि हज़ार साल पहले बात करना कि एक ऐसा यंत्र होगा जिससे हम एक जगह से फ़ोन लगाएंगे तो दूसरे जगह पर सुनाई लगेगा, तो ये एक तरह से यूटोपियन है। या फिर आप कह सकते हैं कि जैसे थॉमस एडिसन को ले लीजिए, अगर आपके उनके बारे में जानते होंगे तो अब एक बार आपको याद होगा कि वो जब एक पार्टी में गए रहते हैं, वहाँ पर जब एक कैंडल को जलते हुए देखते हैं तो वो कहते हैं कि मैं एक ऐसा यंत्र बनाऊंगा जिससे मतलब कि पूरा जो है आ, पूरा दुनिया प्रकाश के मतलब कि रहेगा, उसे कैंडल वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो उनके बात पे लोग हंसते हैं, लेकिन क्या वो सच तो होता है ना। तो मतलब कि उस समय तो उस समय ये सोचना कि मतलब कि एक ऐसा यंत्र होगा जो कि विद्युत से मतलब कि जलेगा, ये एक तरह से यूटोपियन विजन था क्योंकि वो रियल में एग्जिस्ट नहीं करता था, ठीक है। तो उसी तरह से ये अपने स्वप्न को देखते हुए इस प्रिंट को बनाए हैं जो कि रियल में एग्जिस्ट नहीं करता था, लेकिन आज वो सत्य हो चुका है, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या क्या चीज़ है। इस तरह से क्वेश्चन अगर आपका आता है तो इस तरह से आपको पूरा जो मैं लिख रहा हूँ दिखा हूँ, ये मैं आपको जो बता रहा हूँ सब कुछ आपको लिखना पड़ेगा। तो देखिए the peoples of the world are grouped as distinct nation identified through their flags and national costumes. तो यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि अलग-अलग नेशन के जो पीपुल हैं वो मतलब कि अलग-अलग जो वर्ल्ड के पीपुल जो है वो अलग-अलग नेशन में मतलब कि ग्रुप किए गए हैं, जिन्हें उनके फ्लैग और नेशनल कॉस्ट्यूम से पहचाना जा सकता है। अब आप देखिए मैं आपको इमेज दिखाऊँ अगर, अब अगर आप इमेज को देखें तो यहाँ पर देखेंगे अलग-अलग कंट्री के जो है लोग हैं, अलग-अलग कंट्री के लोग हैं, अलग-अलग कॉस्ट्यूम्स पहने हुए हैं, उसके साथ ही अलग-अलग फ्लैग लिए हुए हैं। तो हर कंट्री के मतलब कि लोग जो हैं, अगर आप अब आप सोच रहे होंगे कि अगर आप इसी में इंडिया का झंडा खोजने लगे, कहेंगे कि इंडिया का इंडिया का क्या, तो आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पर वर्ल्ड तो लिखा ही है तो इंडिया क्यों नहीं है। तो देखिए उस समय क्या था कि जो आ, मतलब कि यूरोपियन थे वो सोचते थे कि यूरोप ही पूरा संसार है, ठीक है।
तो यहाँ पर जो है आ, इंडिया का झंडा नहीं है, इसे मतलब खोजने मत लगेगा कि इंडिया कहाँ है, इंडिया कहाँ है। तो यहाँ पर देखिए अलग अलग कंट्री के लोग हैं और इसमें अलग अलग नेशन के मतलब कि अलग अलग झंडे के लिए हैं जिससे उन्हें पहचाना जा सकता है, ठीक है। अब देखिए leading the procession way the past the past the Statue of Liberty are the United States and Switzerland by which this time were already nation states. तो जिस समय ये इमेज बना एटीन फोर्टी एट, उस समय केवल दो ही स्टेट ऐसे थे, जो ही ऐसे कंट्री थे जो कि पहले से ही नेशन स्टेट बन चुके थे, मतलब कि एक राष्ट्र बन चुके थे, ठीक है। तो वो कौन थे? यूनाइटेड स्टेट्स और स्विट्जरलैंड, दो ही ऐसे कंट्री थे जो कि एक राष्ट्र बन चुके थे, वरना सभी जो है एक छो, छोटे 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 कबीलों में बटे हुए थे जिस पर एक जिस पर राजा रूल करता था, ठीक है। आज अब जैसे मान लीजिए, आज आप देखते हैं कि पूरा मान लीजिए फ्रांस है, तो इस समय पूरा ये फ्रांस नहीं था, ये छोटे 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 कबीलों में बटा हुआ था और उस पर अलग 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 राज्य, जर्मनी जैसे मान लीजिए जर्मनी है पूरा, तो ये पूरा जर्मनी ही नहीं था, इस छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइडेड था और इस पर एक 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 कह सकते हैं कि वहाँ के मतलब कि लीडर जो है रूल कर रहे थे, ठीक है। थोड़ा सा मैं इसे इरेज कर देता हूँ, ठीक है। तो वहाँ पर छोटे छोटे पार्ट्स में वो डिवाइड था, तो वहाँ छोटे छोटे पार्ट्स में जो है डिवाइड था। तो उस समय केवल यूनाइटेड स्टेट और स्विट्जरलैंड ही नेशन बन चुके थे और उस प्रोसेशन को लीड भी कर रहे हैं क्योंकि वो पहले से ही राष्ट्र बन चुके हैं। अब देखिए इसीलिए यहाँ पर देखिए यहाँ पर उनका इमेज जो है दिखाया नहीं गया है, वहाँ पर उनका जो है मैं फ्लैग जो है नहीं दिखाया गया है। यहाँ पर देखिए उसके बाद देखिए France identifiable by the revolutionary tricolour है जस्ट रीच the statue. अब आप मुझे बताइए कि फ्रांस का जो ट्राई कलर है, जो नेशनल कलर है वो क्या है? जाहिर सी बात है आपने क्लास नाइन्थ में पढ़ा होगा ब्लू वाइट रेड, ठीक है, ब्लू वाइट एंड रेड। तो देखिए यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो फ्रांस को पहचाना जा सकता है। यहाँ पर देखिए ब्लू वाइट रेड कलर का जो फ्लैग लिए हुए हैं वो तुरंत स्टैचू ऑफ लिबर्टी तक पहुँचे ही हैं, ठीक है, वो इस प्रोसेसन में मतलब कि आगे चल रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी बातें आपको लिखनी पड़ेंगी जब आप क्वेश्चन आता है कि किस तरह से मतलब कि क्या आइडिया दिया गया था, तो ये सारी चीज़ें आपको लिखनी पड़ेंगी उसमें। उसके बाद देखिए she is followed by the people of Germany bearing the black red and gold flag. अब जो सी है ये फ्रांस के लिए कहा गया है, तो फ्रांस के पीछे कौन कौन से लोग हैं? जर्मनी के लोग हैं। अब देखिए जो जर्मनी है, ये जर्मनी जो है उस समय एक नेशन नहीं था। जब देखिए जब ये इमेज बना था तब फ्रांस भी एक कह सकते हैं कि राष्ट्र बन चुका था, अच्छे से राष्ट्र पूरी तरह से बन चुका था, लेकिन उसके पीछे जितने भी लोग थे जर्मनी जैसे थे, तो वो जो है ये वो जो है राष्ट्र नहीं बना था, वो छोटे-छोटे कबीलों में डिवाइडेड था। लेकिन वहाँ के मतलब कि ज़्यादा वहाँ पर मेजोरिटी जो थी वो जर्मन बोलने वाले की लोग थी, तो इसलिए फ्रेडरिक सोरियो मतलब कि उन्हें ये विश्वास था कि जल्द ही जल्द ये एक राष्ट्र बन जाएगा, क्योंकि नेशनलिज्म का आइडिया वहाँ पर इमर्ज हो रहा था। क्योंकि नेशनलिज्म क्या होता है कि मतलब कि लोग एक लैंग्वेज बोलते हैं, उस पर बेसिस मतलब कि लोगों को लगता है कि हम सभी एक हैं क्योंकि हम एक लैंग्वेज बोल रहे हैं, हम एक धर्म को फॉलो करते हैं, तो ये सब यही तो नेशनलिज्म है। तो वहाँ पर क्या होता कि मतलब उन्हें लग रहा था कि हाँ जल्दी ही ये भी राष्ट्र बना लेंगे, तो इसलिए मतलब कि जर्मनी को भी वहाँ पर इन्होंने इमेज में पूरे अच्छे से दर्शाया है।
और फ्लैग की बात करें तो वहाँ पर जो जर्मन स्पीकिंग लोग थे वो रिवोल्यूशन वगैरह उसी फ्लैग से करते थे। तो यहाँ पर देखिए इनका चिन्ह क्या है, ब्लैक, रेड और गोल्ड कलर का फ्लैग इन्होंने लिया है। तो जस्ट फ्रेंच के बाद, फ्रेंच, आ, आ, फ्रेंच के पीपल के बाद ही उनके पीछे ही ब्लैक, रेड और गोल्ड कलर के जो ये झंडे हुए लिए हैं, ये जर्मन के लोग हैं, उसको मतलब कि फॉलो करते हुए जा रहे हैं। अब देखिए अगर उसके पीछे हम देखें तो following the German peoples are the people of Austria, kingdom of Two Sicilies, Lombardy, Poland, England, Ireland, Hungary and Russia. तो इनके पीछे अगर आप देखेंगे तो इनके रसिया, आ, मतलब कि जर्मनी के पीछे देखेंगे तो कई सारे कंट्री हैं, ऑस्ट्रिया के, हंगरी के, रसिया के, आयरलैंड के, तो ये सारे two kingdom of Two Sicilies, तो ये कई सारे कंट्री के मतलब कंट्री उसमें नहीं थे, तो कई जगहों के मतलब कि ये लोग जो है इसे फॉलो करते हुए जा रहे हैं। फिर देखिए क्या है, from the, from the heaven above Christ saints and angels, angels gaze upon the scene. अब देखिए हमने अब तक समझ लिया कि क्या क्या चीज़ चल रहा है, मतलब कि ये हमने समझ लिया कि ये यहाँ पर क्या हो रहा है, मतलब कि अलग-अलग, अलग-अलग नेशन के लोग जो हैं मतलब कि एक लंबे कतार में जा रहे हैं। फिर हमने समझ लिया कि ये नीचे जो मतलब कि सामान रखा हुआ है ये क्या चीज़ है, लेकिन ये ऊपर क्या नाच गाना चल रहा है, ठीक है, ये ऊपर क्या नाच गाना चल रहा है, यहाँ पर क्या हो रहा है भाई। तो यहाँ पर देखिए जो ऊपर है वहाँ पर दिखाया गया है, वो बता रहे हैं कि जो जीसस क्रिस्ट हैं, जो परियाँ हैं और जो संत वगैरह हैं, वो सभी आशीर् देख इस चीज़ को देखकर खुश हो रहे हैं और आशीर्वाद दे रहे हैं कि सभी लोग एक एक हो गए हैं, सभी लोग एकजुट हो गए हैं और ये अच्छा एक ऐसी दुनिया का निर्माण करने जा रहे हैं जो कि लोकतांत्रिक है। तो सब मतलब यहाँ पर देखकर मतलब कि दिखाया गया है कि ये सभी लोग देखकर इस पर आशीर्वाद, इन्हें आशीर्वाद दे रहे हैं, खुश हो रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये दिया, यहाँ पर ये मतलब कि इसमें इस इमेज के द्वारा बताया गया है। तो अब अगर आप क्वेश्चन आता है कि what was the idea given by the Frederick Sorio in his French, या किसी भी तरह से आता है इस टॉपिक से रिलेटेड, तो मुझे लगता है कि आप अच्छे से बता लेंगे। आप इस चीज़ का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और मैं एक चीज़ आपको बताना भूल गया कि इस चैप्टर के हैंड रिटन नोट्स जो हैं वो जल्दी हमारे चैनल पर अपलोड कर दिए जाएंगे। तो अगर आप चाहें तो यहाँ से भी नोट्स लिख सकते हैं, वरना वो चाहें डायरेक्ट आप नोट्स लिख सकते हैं, क्योंकि वो प्रिपेयर होने वाले हैं, ठीक है। तो उसके बाद अगर हम देखें आगे बढ़ें तो मुझे लगता है आपको ये समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो देखिए the rise of nationalism brought about the sweeping changes in political and mental world of Europe. अब ये क्या चीज़ है, तो देखिए जैसे जब नेशनलिज्म का उदय होता है, ठीक है, राष्ट्रवाद का उदय उदय होता है, तो होता क्या है कि जो पॉलिटिकल चेंजेज हैं, जो पॉलिटिकल पॉलिटिक्स में जो चेंजेज हैं वो लाए जाते हैं। अब किस तरह से देखिए, पहले क्या था कि, अ, पहले क्या था कि राजा ही सब कुछ था, ठीक है, राजा ही सब कुछ था। तो उस समय क्या था कि जो राजनीतिक था वो एक तरह से सोता हुआ था, लेकिन जब राष्ट्रवाद का उदय होता है तो लोग जागृत होते हैं और एक नए तरह का पॉलिटिकल, अ, अ, पॉलिटिकल गवर्नमेंट जो है बनती है, ठीक है। उसके बाद देखिए, अ, नेशनलिज्म के बाद क्या होता है, तो देखिए emergence of the nation state in the place of multi national dynastic empires of Europe. तो अभी मैंने बताया कि यूरोप के जितने भी कंट्री हैं, मान लीजिए मैं आपको दिखाता हूँ, यूरोप के जितने भी कंट्री, मान लीजिए एक कंट्री हम ले लेते हैं, मान लीजिए ये जर्मनी है, ठीक है। तब ये जर्मनी जो है छोटे छोटे कबीलों में बटा हुआ था, ठीक है, छोटे छोटे कबीलों में बटा हुआ था। अब इन कबीलों पे एक एक लोग मतलब कि एक, एक राजा एक तरह से कह सकते हैं कि ये राज करता था, ठीक है। तो होता क्या है कि जो इसमें से सबसे पावरफुल था वो क्या करता है कि इसमें से जो लोग कामन बोलते चालते थे, जो जिनका कामन हिस्ट्री था, उन सभी को एकजुट करके इन्हें सबको अपने में एक में मिला लेता है, ठीक है। तो इस तरह से एक नेशन का फॉर्म होता है, एक नेशन जो है वो फॉर्म होता है। तो इसी को हमें मतलब कि इसमें पढ़ेंगे कि किस तरह से नेशन जो है वो फॉर्म होते हैं, यही सारी चीज़ें हम इसमें पढ़ने वाले हैं। तो वही चीज़ हम यहाँ पर आगे यहाँ पर देखने वाले भी हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए वही बात हो रही है कि जो पहले मल्टीनेशनल डायनेस्टिक एम्पायर्स में चेंजेस, मतलब कि एक ही जगह पर जो आज जहाँ पर आज मतलब कि एक ही गवर्नमेंट है वहाँ पर बहुत सारे राजा रहते थे, बहुत सारे डायनेस्टिक एम्पायर्स थे। आज जो कि आज जो कि नेशन स्टेट के रूप में हम देख रहे हैं, अभी हम अभी हम जानेंगे कि नेशन स्टेट क्या होते हैं, क्योंकि नेशन स्टेट में भी आपको कन्फ्यूजन हो रहा होगा। तो उसके बाद देखिए राइज ऑफ Nationalism से क्या होता है, मॉडर्न स्टेट से नेशन स्टेट में चेंज हो जाते हैं। जो पहले मॉडर्न स्टेट से वो नेशन स्टेट में चेंज होते हैं। अब मॉडर्न स्टेट और नेशन स्टेट में क्या डिफरेंस है, तो मॉडर्न स्टेट क्या है कि मतलब कि राजा के पीरियड में ही इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशंस आए थे, तो जो कंट्री थे वो मॉडर्न तो हो गए थे, एक तरह से देखें तो मॉडर्न हो गए थे, क्योंकि इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन आया था। जैसे आपने रशियन रिवोल्यूशन पढ़ा था क्लास नाइन्थ में, याद कीजिए। देखिए ये जो चैप्टर है ये क्लास नाइन्थ से बहुत ही ज़्यादा रिलेटेड है। अगर क्लास नाइन्थ में आपने अच्छे से समझा होगा तो ये बहुत ही आसान आपको लगेगा। तो देखिए अगर आपने उसमें पढ़ा होगा तो देखा होगा, आपने समझा होगा कि वहाँ पर क्या होता है कि जब रशिया में इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन आते हैं तो वहाँ का प्रोडक्शन वगैरह सब कुछ बढ़ जा बढ़ जाता है, जिससे मतलब कि वो उनका जो स्टेट एक तरह से मॉडर्न होने लगता है, ठीक है। तो मॉडर्नाइजेशन वहाँ पर आ जाता है। तो मॉडर्न स्टेट जो है वो नेशन स्टेट में चेंज होते हैं। अब नेशन स्टेट क्या होता है, तो नेशनल स्टेट क्यों, नेशन स्टेट क्या होता है, तो when the majority of its citizens, sorry देखिए इरेज कर दिया मैंने, when the majority of its citizens and not only its rulers come to develop a sense of common identity and shared history या descent, then a nation state is formed. अब बात में सुनिए, नेशन स्टेट क्या होता है। तो देखिए नेशन स्टेट जब आ, किसी एक कंट्री के मेजोरिटी सिटीजन जो है, ज़्यादातर जो सिटीजन है, केवल उसके रूलर ही नहीं, केवल उसके रूलर ही नहीं, ये नहीं कि केवल राजा ही मतलब कि वो चाहता है कि सभी को एक में मिला लिया जाए, ठीक है। उसके जितने भी सिटीजन्स उस कंट्री के ज़्यादातर जो सिटीजन्स हैं, जब वो एक साथ मिलकर एक कॉमन आइडेंटिटी को मतलब कि एक कॉमन आइडेंटिटी को डेवलप करते हैं और मतलब अपने हिस्ट्री और सब कुछ शेयर करते हैं, तो एक नेशन स्टेट का निर्माण होता है। मतलब कि एक नेशन स्टेट का तब निर्माण होता है, जैसे मान लीजिए अभी मैंने आपको बताता हूँ, एक एग्जाम्पल लिया, जैसे मान लीजिए जर्मनी की फिर से लेते हैं, तो जर्मनी क्या था, वो छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड था, ठीक है, छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड था। तो क्या था कि यहाँ पर भी कुछ जर्मन बोलने वाले लोग थे, यहाँ पर भी कुछ जर्मन बोलने वाले लोग थे, यहाँ पर भी कुछ जर्मन बोलने वाले लोग थे। अब उसके साथ साथ इनका थोड़ा देख रहने सहने का मतलब कि एक चीज़ कह सकते हैं कि मतलब भी रहने उनका कल्चर भी एक तरह से थोड़ा सेम मिलता जुलता था। तो ये सब एक तरह से इनमें कलेक्टिव आइडेंटिटी थी, एक कलेक्टिवाइजेशन, एक कलेक्टिवनेस थी। उसके साथ साथ क्या था कि इनका जो राजा था, इनके पर जो रूल करता था वो भी एक एरिस्टोक्रेटिक था और इन, यहाँ पर भी रहने वाला भी एरिस्टोक्रेटिक था, सब जगह पर एरिस्टोक्रेटिक था। एक तरह से देखें तो इन सब में एक कॉमननेस थी और वही कॉमननेस क्या करती है, राइज Nationalism के उदय का मतलब कि एक नेशन स्टेट को फॉर्म करती है। तो ये जो कलेक्टिवाइजनेस था एक तरह से क्या होता है कि जो इनमें पावरफुल था, मान लीजिए अगर ये पावरफुल है तो ये क्या करता है कि एक आ, कहता है कि आ, हम हम सभी एक ही हैं, हम सभी एक ही भाषा को बोलते हैं, इसलिए हम सभी एक हैं और हम सभी एक साथ, हमें एक साथ रहना चाहिए। तो इस तरह से क्या होता है, कलेक्टिव आइडेंटिटी फैलता है और एक नेशन स्टेट का वो निर्माण होता है, ठीक है। इस तरह से एक नेशन स्टेट का निर्माण होता है। तो यहाँ पर आपको क्लियर हो गया होगा कि मॉडर्न स्टेट और नेशन स्टेट में क्या डिफरेंस है। तो Nationalism के Nationalism के आने से क्या होता है कि जो मॉडर्न स्टेट थे वो नेशन स्टेट में चेंज हो जाते हैं और नेशन स्टेट ही तो आज के सामने, आज आज जिस समय आप देख रहे हैं वो एक नेशन स्टेट ही है, ठीक है। आज जो आप देख रहे हैं जिसने भी कंट्री की मतलब कि आप बड़े बड़े कंट्री है मतलब कि जो है वो सारे एक नेशन स्टेट ही हैं। उसके बाद देखिए क्या है कि nation state created a sense of collective identity. अभी मतलब कि नेशन स्टेट में क्या होता है कि एक कॉमन आइडेंटिटी भी लगता है, मतलब कि या तो वो एक भाषा बोलते हैं या तो उनका हिस्ट्री सेम होता है, एक कह सकते हैं कि कॉमन आइडेंटिटी होती है, ठीक है। This commonness did not exist from time immemorial, और ये जो कॉमननेस है ये स्टार्टिंग से ही नहीं एग्जिट थी, ये Nationalism के आने से ही एग्जिट होती है। मतलब कि जो Nationalism का भाव ही है वही नेशन स्टेट के एग्जिस्ट पे डिपेंड करता है। अगर नेशन स्टेट नहीं हो, नहीं बनते तो Nationalism का कभी उदय ही नहीं होता, ठीक है, समझ में आ रहा है, ठीक है। उसके बाद देखिए it was the forget through the struggles through the actions of leaders and the common people. जो नेशन स्टेट है वो बहुत सारे स्ट्रगल और बहुत सारे लीडर्स के एक्शंस की वजह से बनते हैं, ठीक है, बहुत सारे लीडर्स के एक्शंस की वजह से बनते हैं। उसके बाद अगर हम देखें तो देखिए आ, तो यही था हमारा मतलब कि इसमें हमें मतलब कि देखना था कि मतलब कि क्या चीज़ किस तरह से आ, एक कॉमन आइडेंटिटी बनता है। तो ये हमने इस चैप्टर में कह सकते हैं कि हमें एक, एक आइडिया मिल गया कि अब इस चैप्टर में हमें पढ़ना क्या है। तो हम देखेंगे कि किस तरह से, देखिए यहाँ से हमारा जो एक तरह से टॉपिक शुरू होगा कि हम देखेंगे किस तरह से जो अभी हमने देखा कि पहले आ, जो मल्टीनेशनल डायनेस्टिक एम्पायर्स में मतलब कि जो यूरोप के जितने भी कंट्री थे वो पहले मल्टीनेशनल डायनेस्टिक से किस तरह से वो मॉडर्न स्टेट बनते हैं, किस तरह से वो मॉडर्न स्टेट बनते हैं, फिर किस तरह से नेशन स्टेट बनते हैं। तो यही सारी चीज़ें हमने देखेंगे। हमने यहाँ पर आपको एक ब्रॉड में आइडिया दे दिया कि मतलब कि ये जो चेंजेज होती हैं, अब हम इसे डिटेल में पढ़ेंगे कि किस तरह ये चेंजेज आती हैं, ठीक है। अब उसके साथ साथ ही मैं एक चीज़ और इम्पोर्टेंट आपको बताना चाहता हूँ। यहाँ पर देखिए, ये एक आपके चैप्टर में सेकेंड पेज पर ही एक बॉक्स दिया होगा। तो यहाँ पर देखिए अर्नेस्ट रेनन के बारे में बताया गया है, जो कि बता रहे हैं कि नेशन क्या होता है। तो अर्नेस्ट रेनन जो है वो एक फ्रेंच फिलोसफर हैं, जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ सोरबोर्ने में एक लेक्चरर हैं, ठीक है। जो 1882 में किसी के क्वेश्चन पूछे जाने पर, मतलब कि कोई क्वेश्चन करता है कि नेशन क्या होता है, तो वो क्या बताते हैं, वो अपना राय देते हैं कि एक नेशन क्या होता है। तो उनके हिसाब से क्या करा जाए, क्या कर रहे हैं वो, तो वो क्या कर रहे हैं कि a nation state is form by a common language, race and religion. अब मैं आपको ये बॉक्स क्यों पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि इस पर भी डायरेक्ट क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। मैं आपको हर वो चीज़ बताऊंगा जिससे, जिस पर से क्वेश्चन बनते हैं, और एक स्टोरी वे में इसे हम कंप्लीट करेंगे जिससे आपको बोरिंग भी ना लगे स्टडी। तो देखिए ये क्या कर रहे हैं कि नेशन स्टेट तब फॉर्म होता है, एक नेशन, नेशन स्टेट जो है एक कॉमन लैंग्वेज, कॉमन रेस और रिलीजन से फॉर्म होता है, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या दिया, क्या बता रहे हैं कि a nation is a culmination of long, long past of endeavour, sacrifices, devotions. तो एक नेशन स्टेट जो है कल्मिनेशन ऑफ, एक कल्मिनेशन है, मतलब कि वो अकेले नहीं है, वो मतलब कि बहुत सारे सेक्रीफाइसेस के मतलब कि एक कल्मिनेशन है। A heroic past, great memory that is social capital upon which basis a national idea. मतलब कि एक नेशन स्टेट होता क्या है, तो एक नेशन स्टेट कह सकते हैं कि कॉमन आइडेंटिटी पर होता है, ठीक है। तो ये त-, ये था हमारा फर्स्ट वीडियो। अब नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरह से फ्रांस में, सबसे पहले फ्रांस में मतलब कि हमारा देखेंगे कि फ्रांस में जो है ये, अ, नेशनलिज्म का जो है वो किस तरह से आइडिया मतलब कि इमर्ज होता है, क्योंकि रिवोल्यूशन भी पहले फ्रांस में हुआ था, वो भी हम देखेंगे कि रिव-, आखिर रिवोल्यूशन पहले फ्रांस में ही क्यों हुआ था। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.